स्वामीनारायण दोस्तों, Akshar plant and planter में आप लोगों का स्वागत है। आज एक ज़रूरी टॉपिक के ऊपर हमने वीडियो प्लान किया है। तो दोस्तों सबसे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर दें। वीडियोज़ आपको पसंद आते हैं तो लाइक करें, शेयर करें। तो आज का टॉपिक दोस्तों हमने जो रखा है वो रखा है कि जैसे आप सभी लोग अभी सीड जर्मिनेशन का जो है टाइम है, सीड ग्रो करने का भी, कटिंग ग्रो करने का भी, रिपोर्टिंग करने का भी, तो adenium के लिए जो है एक बहुत फेवरेबल ये समय जो होता है, कुछ भी अपन उसमें जो प्रोसेस करते हैं उसके लिए सबसे बेस्ट जो टाइम होता है यही वाला होता है। फैब के फर्स्ट वीक, सेकेंड वीक और फैब एंड तक भी जो है अपन कर सकते हैं, क्योंकि गर्मियाँ कम रहती हैं और जो है कोई भी अपन प्रोसेस करते हैं उसमें सक्सेस रेट ज़्यादा आती है। तो दोस्तों सीड अगर आप लोगों ने लगाए हैं तो आप लोगों को सीड लगाने के बाद क्या केयर करनी है उसी के ऊपर वीडियो आज का है अपना। तो आप लोगों ने अगर सीड्स लगाए हैं तो ग्रो बैग में भी लगा सकते हैं, जैसे मैंने कुछ ग्रो बैग में भी लगाए हैं और कुछ जर्मिनेशन ट्रे में भी लगाए हैं। तो लगाने में जो है एक तो बहुत हैवी कोई फर्टिलाइज़र इसके अंदर अपने को यूज़ नहीं करना है कि आप जो है केमिकल जो है डी ए पी, यूरिया इस टाइप का यूज़ करें, जिससे कि ऐसे सोचेंगे भाई ये जर्मिनेशन फास्ट होगा और जल्दी जल्दी उग जाएंगे। ऐसा नहीं है। हाई केमिकल अगर आप कुछ भी ऐड करते हैं तो वो आपकी जो है जर्मिनेशन में प्रॉब्लम करेगा। दूसरा, नाइट्रोजन रिच कभी भी नहीं डालना है अपने को सीड लगाते टाइम पे। जैसे काफ़ी लोग जो है मिंगनी की खाद अगर आप डाल लेते हैं या पोल्ट्री जो होता है पोल्ट्री वाला मैन्योर वो आप डाल लेते हैं, उसमें क्या नाइट्रोजन बहुत ज़्यादा होती है, तो अपने को एक तो ये ऐड नहीं करना है। जब भी आप सीड्स ग्रो germinate करें तो बिल्कुल लाइट जो अपने को है थोड़ा हल्का सा वर्मी कंपोस्ट ही लेना है और साथ में कोकोपीट में अपने को ग्रो करना है। मिट्टी में लगाने से भी क्या समस्या आती है कि मिट्टी में कई बार क्या फंगस डेवलप होती है और आपके जो है सीड्स को प्रॉपरली ग्रो नहीं होने देती फंगस, और अंदर ही अंदर जो है सड़न आ जाती है इसके अंदर। तो अपन जो बात कर रहे थे अगली कि इनको जो अब अपन ने ग्रो किया है तो अब अपन मन में ये भी होता है कि साहब मैंने ग्रो कर लिया, अब इनको मैं रखें कहाँ या मैं रखूँ कहाँ इनको, जिससे जो है जर्मिनेशन फास्ट हो। जैसे मेरे इस वाले में थोड़ा स्लो है और जो ग्रो बैग है उसके अंदर लगभग जर्मिनेट हो गए, पर वो थोड़ा बड़ा था इसलिए मैं उठा के नहीं लाया, मैं यही रख के आपको बता रहा हूँ जो अपनी ट्रे है इसी के अंदर ही। तो आपने जैसे सीड ग्रो किए तो दोस्तों एक तो ग्रो बैग में क्या है, केयर कम ज़रूरत होती है, क्योंकि ग्रो बैग में मीडिया काफ़ी सारा होता है, उसकी डेप्थ ज़्यादा होती है, तो मीडिया जो है ईजिली ड्राई नहीं होता। मगर आप सीडलिंग अगर ट्रे में अपन कर रहे हैं तो इसमें मीडिया क्या है थोड़ा लिमिटेड होता है, और आप अगर इसको बहुत तेज़ धूप में अगर इसको रख देंगे तो जो है मीडिया ड्राई आउट हो जाएगा, और मीडिया ड्राई हो गया और आपके एक बार जो फूले हुए बीज सिकुड़ गए तो वो वापस उसको जर्मिनेशन में प्रॉब्लम आएगी। मोस्ट प्रोबेबली उसमें यह हो सकता है कि फंगस आकर के और आपके जो है सीड डैमेज हो जाए हंड्रेड परसेंट और वो ख़राब हो जाए।
तो अपन जब भी सीड्स ग्रो करें तो इनको बहुत तेज़ धूप में अपने को नहीं रखना है। ऐसी जगह रख सकते हैं जहाँ सेमी शेड हो। तो सेमी शेड में क्या होगा कि हल्की कभी कभार इस पर थोड़ी बहुत धूप पड़े, या ऐसी जगह भी अपन रख सकते हैं। जैसे मैं बहुत मोस्टली जो है इधर एक कूलर पड़ा हुआ है, उस कूलर पे रख देता हूँ क्योंकि यहाँ उजाला अच्छा रहता है। तो उजाले वाली जगह पे अपने को रखना है, कभी भी अंधेरे कमरे में जो है इनको अपने को नहीं रख देना है। बीज लगाने के बाद में उजाले वाली जगह पे रखिए तो जो है जर्मिनेशन थोड़ा सा तेज होता है। दूसरा, इस सीजन में आप देख रहे होंगे आपने सीड लगाए हैं मगर वो जर्मिनेट बहुत स्लो हो रहे हैं। आपके भी आप देखोगे तो पहले जैसे हफ्ते भर में बाहर आ जाते थे, अब नहीं आ रहे हैं, क्योंकि मौसम में जो है अभी भी ठंड है हल्की हल्की, और जो रात की ठंड होती है वो जर्मिनेशन को काफ़ी कुछ डिस्टर्ब करती है। तो आप टेंशन नहीं लीजिए, अगर आपने अच्छे से सीड ग्रो किए हैं, बढ़िया मीडिया आपने यूज़ किया है, तो सीड्स जो है जर्मिनेट आपके हो जाएंगे। अब अगली बात ये आती है कि इसको धूप में रखें या छाया में रखें, तो अपने को धूप में नहीं रखना है जब तक कि जो अपने सीडलिंग्स बाहर नहीं आते हैं। बाहर नहीं आने तक ऐसी जगह रखिए जहाँ सेमी शेड टाइप हो, जैसे मैं बैठा हूँ जहाँ पे बरामदा सा है, मतलब यहाँ ऊपर टीन शेड है, तो यहाँ पे अपन ऐसी जगह पे रख सकते हैं जहाँ पे इसको जो है उजाला रहे, हल्की जो है मौसम की गर्मी भी मिले जो हवा में है, और दूसरा सीधी इसके ऊपर जो है धूप नहीं पड़े। सीधी धूप पड़ने से भी जो है मीडिया बहुत जल्दी ड्राई हो जाता है ट्रे के अंदर, और ड्राई होने के बाद जो है जैसे मैंने बताया सीड डैमेज हो जाता है। तो और अगली बात दोस्तों कि कई लोग जो है इसको पॉलीथीन से कवर कर देते हैं जर्मिनेशन फास्ट कराने के लिए। तो उसमें मैं आपको बता दूं कि अगर आप इसको पॉलीथीन से कवर कर रहे हो तो अगर आप इसको धूप में भी रख रहे हो तो धूप में रखने से, पॉलीथीन में रखने से कई बार क्या होता है अंदर इतना ज़्यादा टेम्परेचर हो जाता है कि वो जो है सीड को डैमेज कर देता है, या सीड के अंदर फंगस आने की पॉसिबिलिटीज़ बढ़ जाती है अगर आपने इसको एयर टाइट किया हुआ है और धूप में भी रखा हुआ है। अगर आपने पॉलीथीन से भी इसको अगर कवर करके रखते हैं तो भी अपने को ऐसी सेमी शेड वाली जगह पे रखना है, क्योंकि पॉलीथीन से अपना मेन पर्पज़ जो कवर करने का है वो है ठंडी हवाओं से अपने सीड्स को बचाना, या अपना जो मीडिया है उसके अंदर ठंड नहीं घुसे और अपनी जो है सीड्स जर्मिनेट फास्ट हो जाए। आपने इसको बहुत टाइट पॉलीथीन में पैक किया और पॉलीथीन में पैक करने के बाद अगर आप इसको धूप में भी रखेंगे तो सीड्स आपके डैमेज हो सकते हैं। बहुत तेज़ दिन में टेम्परेचर हमारे यहाँ लगभग तीस डिग्री है और तीस डिग्री में अगर ये बाहर रखे रहेंगे तो डैमेज होने की पॉसिबिलिटी रहती है कि शाम तक जो है ट्रे का सारा मीडिया आपका ड्राई आउट हो जाए। तो जब तक सीड निकले नहीं तब तक इनको सेमी शेड में रखना है, और जब सीड निकल आए तो जो है आप इसको खुली धूप में रख सकते हैं। और दूसरा वाटरिंग का बहुत अपने को सिस्टम रखना है कि मीडिया को ड्राई होने से पहले पहले अपन इसके अंदर पानी ज़रूर दे दें। ऐसा नहीं हो कि मीडिया सूख गया तो फिर आपके सीड ट्रे के अंदर तो प्रॉब्लम करेंगे जर्मिनेट होने में। ग्रो बैग में अगर हैं तो ग्रो बैग में क्या होता है, गहराई जैसे मैंने बताया ज़्यादा रहती है, तो सीड्स एकदम से जो है सूखते नहीं हैं, क्योंकि नीचे जो मीडिया काफ़ी सारा भरा रहता है ग्रो बैग में, तो उसके अंदर जो है पॉसिबिलिटी रहती है कि आपके सीड्स डैमेज कम हों। मगर ग्रो बैग में क्या समस्या आती है कि अपन जब रिपोर्ट करते हैं तो ग्रो बैग में से जब हम निकालते हैं प्लांट्स को तो उनकी रूट्स डैमेज होती हैं। डैमेज होने के बाद में जो है उनको रिपोर्ट करने के बाद में प्लांट थोड़ा स्ट्रेस में आता है। इस टॉपिक पे हम पहले वीडियो बना चुके हैं, आप चाहें तो देख सकते हैं कि किस में ठीक रहता है, ट्रे में ठीक रहता है या ग्रो बैग में ठीक रहता है। तो वो वीडियो आप देखेंगे तो काफ़ी कुछ और आपको जानकारी इस टॉपिक के बारे में मिल जाएगी कि किस में लगा देने से क्या फ़ायदे हैं और क्या नुकसान है। और अगली बात दोस्तों, इसके अंदर जो है कि जब तक सीडलिंग्स बाहर नहीं आएंगी कोई भी फर्टिलाइज़र अपने को नहीं देना है। आ, कई लोगों को जल्दी रहती है और वो सीड निकले ही नहीं, आपने उसको फर्टिलाइज़र दे दिया तो वो डैमेज कर देगा, क्योंकि मीडिया के जो है जो बैलेंस है उसको डिस्टर्ब कर देता है। सीड के अंदर जो है ऐसा सिस्टम होता है कि सीड के अंदर उसको जो न्यूट्रिशन चाहिए वो ऑलरेडी सीड के अंदर होता है, और उसको जो न्यूट्रिएंट्स चाहिए जर्मिनेट होने के लिए वो सीड के अंदर ऑलरेडी सभी होते हैं। आप अगर ऊपर से कोई भी न्यूट्रिएंट देंगे तो वो सीड को डैमेज करेगा हंड्रेड परसेंट। तो जब तक अच्छी तरह निकल नहीं आए, ट्रूली उस नहीं आ जाए दो तीन एक, तब तक जो है उसके अंदर किसी भी तरीके का कोई फर्टिलाइज़र अपने को ऐड करना ही नहीं है। वाटरिंग का ध्यान रखना है। दूसरा कहाँ तो कहाँ रखना है वो हमने आपको बता ही दिया। तो इस तरीके से जो है कुछ एक चीज़ों का आप ध्यान रखेंगे तो आपके सीड्स अच्छे निकलेंगे, हंड्रेड परसेंट आपका जर्मिनेशन आएगा। और आप जल्दीबाजी में जो है इसको धूप में रख रख के कोशिश करें कि इसके अंदर जो है सीड जर्मिनेट हो जाएंगे तो वो जो है आपको प्रॉब्लम हो सकती है सीड्स के अंदर। तो दोस्तों ये कुछ एक बातें थी, मुझे लगा आप लोगों ने सीड लगा रखे होंगे तो आप लोगों को ये थोड़ी सी बातें ध्यान रखनी है, तो आपको भी जो है अच्छे हेल्दी और सुंदर प्लांट्स मिलेंगे। तो दोस्तों आज का वीडियो इतना ही। Akshar plant and planter आपका अपना चैनल है, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।